Hello everyone, welcome to my channel ethical Sharma ji. उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों में सेफ़ होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे इस टाइम को। I know बहुत ज़्यादा बोरिंग हो रहा है, बट कुछ ना कुछ एक्टिव, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ आप करते रहिए तो वो आपके लिए बेटर रहेगा। तो आज के वीडियो में हम करेंगे एक वर्चुअल मशीन को हैक जिसका नाम है वेस्ट वाइल्ड। तो सबसे पहले उस मशीन को मैं आपको बताता हूँ आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो गूगल पे जाइए, गूगल पे लिखिए west hyphen wild vulnerable hub. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। यहाँ से आप कर सकते हैं इसको डाउनलोड। इसका मिरर लिंक भी है, इसका टोरेंट लिंक भी है। इसकी लेवल है इंटरमीडिएट, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको डाउनलोड करके आप कर लें इंपोर्ट, जैसे कि हम हर वीडियो में करते हैं। मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। ओरेकल बॉक्स में जाइए, इसमें इंपोर्ट अप्लायंस, फिर पाथ खोलिए जहाँ पे आपने डाउनलोड करी हुई है। ये मैंने डाउनलोड करी है, इसको ओपन करते ही आप इंपोर्ट हो जाएगी, राइट। मैंने ऑलरेडी कर रखी है ये, ठीक है, ताकि वीडियो का टाइम थोड़ा शॉर्ट रहे। इसकी सेटिंग में आप मेक श्योर करिए इंपोर्ट करने के बाद कि नेटवर्क में हो ब्रिज अडेप्टर, ठीक है। फिर आप कर लें इस वर्चुअल मशीन को रन। मैंने रन कर रखी है इसको, इसमें एक लॉगिन स्क्रीन आ रही है, मुझे नहीं पता इसका पासवर्ड क्या है, तो हम इसको करेंगे क्रैक, राइट। तो हम करते हैं सबसे पहला स्टेप, वर्चुअल मशीन को ऑन करते हैं kali linux को, ओके। उसके बाद जैसा कि आपको पता है कि मैं क्या करता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ net discover utility so that IP address मुझे पता चले जिस मशीन को मैं हैक करना है, जिसका नाम वेस्ट वाइल्ड है, ओके। ये पीसीएस करके जो भी आता है, ये कर, ये होती है मशीन जिसको हमें करना है हैक। तो आप करो क्लियर, फिर एक लीफ पैड खोल लेते हैं हम, उसमें करते हैं आईपी एड्रेस को सेव, ओके, कंट्रोल एस, इसको करते हैं डेस्कटॉप पे save, IP dot T X T, control Q, इसको कर देते हैं क्लियर। अब हमें आईपी पता है तो उसके बाद हम करते हैं एक एनमैप का स्कैन इस पे, हाइफन ए हाइफन डबल वी, वही सेम स्टेप्स हैं जो हम हर वर्चुअल मशीन को हैक करने में करते हैं। ये चौथा वीडियो है इस प्लेलिस्ट का जिसका नाम है road to O S C P. O S C P एक सर्टिफिकेशन है जिसकी मैं तैयारी कर रहा हूँ, जिसमें आपको वर्चुअल मशीन हैक करनी होती है। तो वही तैयारी करते करते मैं आपको वीडियोस की फॉर्म में बता रहा हूँ। तो स्कैन करते हैं, थोड़ा सा टाइम ले सकता है ये। एनमैप ने बताया है चार पोर्ट उसने ओपन डिस्कवर कर लिए हैं, बहुत बढ़िया। अब ये सर्विस डिटेक्ट कर रहा है, ओके, तो स्कैन हो चुका है कंप्लीट।
राइट। तो पहला है 22 जिस पे सर्विस है एस एस एच, जिसका वर्जन आई गेस काफ़ी हद तक सिक्योर है, ज़्यादा वनरेबल नहीं है अकॉर्डिंग टू माय एक्सपीरियंस। 22 के बाद जो पोर्ट था वो है 80। 80 पे अपाचे H T T P D two point four point seven है। ओके, इसको हम देख सकते हैं। ओके, 139 और डबल फोर फोर फाइव अवेलेबल है, जो कि सांबा सर्विसेज होती हैं। ठीक है, सांबा सर्विसेज जब भी आपको दिखें पोर्ट ओपन है, तो मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि आप इस पर रन करें इनम फोर लाइनक्स, जो कि एक यूटिलिटी है, जो कि सांबा के लिए बहुत बहुत अच्छी यूटिलिटी है। इसमें आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ इनम फोर लिनक्स लिखना है, स्पेस आईपी एड्रेस जिसको आपको हैक करना है। तो मैंने कर दिया है इसको रन और इसने कर ली है बहुत सारी चीज़ें डिस्कवर। ओके, सारी आईडीज़ को चेक कर रहा है ये, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ओके, तो ये हो चुका है स्कैन कंप्लीट। इसके आउटपुट को देखते हैं हम। काफ़ी बड़ा आउटपुट आया है इसका। शुरुआत से देखते हैं। टारगेट इंफॉर्मेशन ओके, फिर उसके बाद उसने कुछ निकाले वर्क ग्रुप्स, ठीक है। ओके, यूज़र्स, तो इसने यूज़र्स एन्यूमरेट कर लिए हैं जो कि ये दिखा रहा है 3। एक है अवेंज, एक है वेवेक्स, एक है रूट। बहुत ही बढ़िया, तो यानी कि 3 यूज़र नेम्स तो हमें मिल गए हैं। शेयर, शेयर एन्यूमरेशन में दिखा रहा है ये प्रिंटर का है कोई शेयर। वेव, ये कुछ हो सकता है, वेव आईपीसी शेयर है। ओके, तो यानी कि वेव शेयर को मैं देखूंगा अभी, ठीक है, धीरे धीरे एक एक करके देखते हैं। ओके, फिर ग्रुप्स, ग्रुप्स में कुछ ज़्यादा कुछ पता नहीं चला है। एस आई डीज़ कुछ पता चली हैं लेकिन ये ज़्यादा हमारे काम की नहीं है। और क्या है, और ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो जब भी आपको ऐसा आउटपुट मिले, ठीक है, जिसमें सांबा शेयर हो, तो हमने इनम फोर लिनक्स से यूज़र्स डिस्कवर कर लिए हैं। अब एक और चीज़ हम करके देखते हैं जो कि है एस एम बी कनेक्शन करने के लिए। S M B client hyphen L capital L करेंगे हम I P address को पेस्ट, ठीक है, एक बार चेक करने के लिए कि ये कनेक्ट होता ही नहीं होता। रूट का पासवर्ड हमें पता नहीं है तो हम क्या करते हैं, सिर्फ एंटर।
और ये दिखा रहा है कि anonymous login successful, very good. तो कई कई बारी क्या होता है, जो सांबा सर्विसेज में अनोनिमस लॉगिन होता है, जैसे एफटीपी पे भी हमने कई कई बारी करा हुआ है, तो अनोनिमस लॉगिन पोर्टल ये छोड़ देते हैं, तो उसमें कोई पासवर्ड आपको डालना नहीं है, आप जस्ट एक एंटर कर दोगे तो लॉगिन सक्सेसफुल कर देगा। तो इस केस में भी वही हुआ है। तो क्योंकि अनोनिमस लॉगिन है तो क्यों ना हम इसका जो शेयर था वेव उसको एक्सेस करके देखें। ओके, तो वेव का जो शेयर ओपन था, पाथ जो ओपन था, उससे हम कर चुके हैं login using default using password जो कि अनोनिमस है, मतलब आपको खाली एंटर दबाना और आप लॉगिन कर पाओगे। ठीक है, ब्लैंक पासवर्ड। तो हम लॉगिन कर चुके हैं। अब देखते हैं एलएस, और एलएस करने पे हमें दिख रही है दो file, very good, flag one dot text, message from avenge dot text. ठीक है, तो एक काम करते हैं, इसको हम सेव कर लेते हैं अपने सिस्टम में। ठीक है, तो हम करते हैं, कमांड होती है get flag one dot T X T, ये गेट कर लिया हमने, ये हमारे सिस्टम में सेव हो जाएगी। Message from avenge dot T X T ये भी सेव हो जाएगी। इसको देखने के लिए हम एक दूसरी विंडो खोलते हैं, टर्मिनल विंडो। ठीक है, एल एस यहाँ पे नहीं, यहाँ पे सेव हो चुकी है देखो, तो cat flag one dot T X T, great. तो इसमें हमें कुछ मिला हुआ है hash, राइट। दूसरा भी एक बार देख लेते हैं, मैसेज फ्रॉम अवेंज। तो ये कह रहा है dear Wave, I am sorry but I was lost my password and I believe that you can reset it for me, thank you Avenge. तो हमने जैसे कि देखा था उसके आउटपुट में, प्रीवियस विंडो में मैं जाता हूँ एक बारी, कि तीन यूज़र नेम थे, ठीक है, अवेंज, वेवेक्स और रूट। और इस मैसेज में कह रहा है अवेंज, अवेंज कह रहा है वेव को कि उसका पासवर्ड लॉस्ट हो चुका है, मतलब वो पासवर्ड भूल चुका है अवेंज, तो वो चाहता है कि वेव उसके लिए रीसेट कर दे पासवर्ड को। ओके, ठीक है, ये कुछ मैसेज दे रहा है, एक तरीके से हम स्टोरी को समझ पा रहे हैं। ठीक है, और हमें मिल चुका है एक फ्लैग। तो ये flag one dot T X T का नाम इसने रखा हुआ है, that means at least दो फ्लैग्स तो होंगे ही होंगे इसमें। ठीक है, तो जब आपको कुछ hash ऐसा मिल जाए तो आप दो तीन चीज़ें कर सकते हो। या तो आप ऑनलाइन वेबसाइट्स पे चले जाओ जो डिकोड कर देती हैं, लेकिन उसके लिए आपको पता होना चाहिए किस टाइप का hash है। सिंस इसमें डॉलर सिक्स, डॉलर फोर, ऐसे डॉलर टू ऐसे करके कुछ नहीं मेंशन है, तो हो सकता है ये कोई डिकोडिंग यूज़ कर रहा हो। ठीक है, तो हम अलग-अलग टाइप की डिकोडिंग इसमें चेक करेंगे। तो लिनक्स में ये फ़ायदा है कि आप hash को डिकोड बहुत ही ईजीली कर सकते हो। इसको करो कॉपी, ठीक है, इसको करो पेस्ट, ओके।
थोड़ा सा ये जो डबल कोट्स हैं ये इधर आ गए हैं, इसको मैं एक बारी कर देता हूँ। कंट्रोल से नहीं चल रहा, ओके ऐसे ही चलाना पड़ेगा। तो उसका फॉर्मेट होता है एको। एको मतलब आप स्क्रीन पे प्रिंट करो किस फॉर्म में, हमें करना है base sixty four hyphen D. Okay, तो यानी कि बेस 64 में डिकोड करके हमें मिल चुकी है स्ट्रिंग, हमें मिल गए हैं credential, that is user name wavex, password door plus open. ठीक है, तो अब हमें क्रेडेंशियल मिल चुके हैं, लेकिन ये क्रेडेंशियल यूज़ कहाँ हो सकते हैं ये हमें देखना बहुत ज़रूरी है। तो हम जाते हैं अपने स्कैन आउटपुट में, क्या एस एस एच ओपन था, एस एस एच ओपन था या नहीं था, ये हमें देखना है। तो हमने शायद क्लियर कर दी थी स्क्रीन, बट I guess जहाँ तक मुझे याद है क्योंकि वो अपाचे का वर्जन दे रहा था तो एस एस एच ओपन था। तो एक बार हम ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। ओके, ये तो हमारा इसका आउटपुट है, ये हमारा इसका आउटपुट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें मिल चुके हैं क्रेडेंशियल। तो हम क्या करते हैं, एस एस एच ट्राई करते हैं। S S H, S S H का जो फॉर्मेट होता है वो होता है S S H space user name, user name है wave x, at the rate आप I P address डाल दो, सॉरी इसमें I P address आएगा, काम करता हूँ मैं इसको दोबारा कर देता हूँ, S S H wave x at the rate I P क्या थी स्कैन की, तो I P control alt T, मैं एक काम करता हूँ दूसरी टर्मिनल विंडो खोल लेता हूँ, L S C D desktop L S cat I P dot T X T, तो मुझे मिल गई I P. ठीक है, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, दूसरी विंडो में जाके मैं करता हूँ यहाँ पे पेस्ट। ठीक है, अब इसमें है पासवर्ड, तो पासवर्ड है door plus open, bingo. That means कि हमारा पासवर्ड इसने एक्सेप्ट कर लिया और हम सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। तो देखते हैं इसमें क्या है। एल एस करा तो ये दिखा रहा है wave cat wave, okay it's a directory, तो सी डी वेव एल एस, तो ये दिखा रहा है दो flags, flag one dot T X T, message from avenge dot T X T. शायद ये वही फाइल हुए हैं क्योंकि नाम सेम है।
यस, ये वही फाइल्स हैं। ओके, तो, तो एक तरीके से हम एक पहला स्टेप तो पार कर चुके हैं, राइट। अब हमें ढूंढना पड़ेगा इसी यूज़र जो हम लॉगिन कर पाए हैं एस एच एच क्रेडेंशियल से, अब हमें कुछ ऐसा ढूंढना पड़ेगा, कोई ऐसी डायरेक्टरी जो राइटेबल हो, कुछ परमिशंस, इसकी परमिशंस देखते हैं सबसे पहले। Sudo hyphen L, password wavex का क्या था, पासवर्ड था, मैं भूल गया हूँ पासवर्ड, ये रहा, door plus open, door plus open, ठीक है। तो इस पर कोई परमिशन नहीं है, user wavex may not run sudo on westwild, ठीक है। तो यानी कि कोई और यूज़र हमें इसको प्रिविलेज को एस्केलेट करना पड़ेगा। तो अब हम क्या करें, हम देखते हैं कोई राइटेबल डायरेक्टरी। तो राइटेबल डायरेक्टरी ढूँढने के लिए कमांड जो होती है वो होती है फाइंड। मैं पहले इसको स्क्रीन को बड़ा कर देता हूँ, कंट्रोल प्लस प्लस, थोड़ा आपको बेटर होगा देखने में, ठीक है। फाइंड डायरेक्टरी, कैसी डायरेक्टरी, डायरेक्टरी हमें देखनी है जो कि हो राइटेबल, स्पेलिंग सही है, राइटेबल, ठीक है। किस टाइप की, जो कि डायरेक्टरी हो, ठीक है, टू ग्रेटर देन डेव हो, नल हो, इसका जो पाथ हो, तो ये डायरेक्टरी ढूंढ के दे देगा हमें अगर ये कमांड का सिंटैक्स सही होगा तो। ओके, तो बहुत कुछ दे दिया इसने, बहुत सारी डायरेक्टरीज दे दी हैं इसने। ओके <laughs> तो I think मैं कोई कमांड का सिंटैक्स गलत यूज़ कर रहा था, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा थ्रो कर रहा है, इतनी ज़्यादा थ्रो नहीं करनी चाहिए। तो मैं एक बार सिंटैक्स देख लेता हूँ दोबारा से। फाइंड करो डायरेक्टरी, राइट, ये मिस्टेक है, यहाँ पे हाइफन राइटेबल आना ज़रूरी था। यस, ओके, तो हमें मिल चुकी है डायरेक्टरीज जो कि जिसमें हम कर सकते हैं राइट, ठीक है। तो हमें मिल गई ये वाली डायरेक्टरी। तो एक बारी हम क्या करते हैं, इसमें जाते हैं cat control shift V, okay it is a directory, control shift V C D, पहुंच गए हम एल एस। एक मिली है हमें फाइल, इसको एक बारी रीड करके देखते हैं।
बिंगो। तो अब हमें मिल चुका है यूज़र नेम और पासवर्ड अवेंज का भी। और जहाँ तक उस जो मैसेज था वो ये मैसेज था, अवेंज का मैसेज था कि अगर वो पासवर्ड भूल जाए तो आप उसको चेंज कर दो। किसको कह रहा था ये? वेव को कह रहा था, ठीक है। तो इस स्क्रिप्ट में अवेंज के हमें क्रेडेंशियल्स मिल गए हैं। तो सबसे पहला जो काम है वो हम करके देखते हैं लॉगिन। सू अवेंज, पासवर्ड है इसका काइजन प्लस एटी, बिंगो। तो अब हम आ गए हैं अवेंज के पास। तो एल एस, इसमें कुछ है, इसमें भी शायद सेम स्क्रिप्ट है, इफ़ आई फॉरगेट देख लेते हैं एक बार। यस सेम है। इस पे देखते हैं कुछ परमिशंस है। अवेंज का पासवर्ड था काइजन प्लस एटी, इस पे तो ऑल की परमिशन है, बहुत ही बढ़िया। तो अब हमें ढूंढना है फ्लैग टू। तो एक काम करते हैं, इस पे जाते हैं सू, पासवर्ड डालते हैं, सॉरी पासवर्ड था काइजन प्लस एटी। क्या ये पासवर्ड सही है? यस, नो गलत है। सू काइजन प्लस एटी, नो पासवर्ड सही नहीं है। सूडो हाइफन आई, यस, क्योंकि उस पर रूट परमिशन थी तो सीधे ही मैंने सूडो हाइफन आई चलाया तो इसने रूट थ्रो कर दिया। अब जाते हैं हम एल एस और ये आ गया हमारा फ्लैग टू, बिंगो। सो हमने कर लिया है इस वर्चुअल मशीन को हैक। दो फ्लैग्स थे इसके और दोनों ही फ्लैग्स हमने कर लिए हैं गैदर। ये रहा फ्लैग, क्योंकि ये लास्ट फ्लैग था दैट इज़ वाई उसने ये लिखा हुआ है great, take a screenshot and share it with me. ये है ऑथर का नाम। तो हमने कर लिया इस वर्चुअल मशीन को हैक। उम्मीद है वीडियो आपको आया होगा पसंद। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जो भी OSCP prepare कर रहा हो, जिसको भी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी में इंटरेस्ट हो, उनके लिए ये वीडियोस बहुत ही हेल्पफुल हो सकती हैं। तो उनको शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आपको ऐसे वीडियोस देखने हैं तो। अगले वीडियो में हम देखेंगे कोई और वर्चुअल मशीन को हैक करेंगे। तब तक के लिए bye bye, stay tuned, keep learning, bye.